और केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी ने कहा है कि पुल गिरने मामले में मुख्यमंत्री संवेदनशील है और पूरे मामले में जांच का आदेश दिया गया है। तो मुख्यमंत्री ने बैठक भी की है, जांच के बाद ही कुछ कहा जा सकता है। साथ ही उत्तर प्रदेश के हाथरस में भगदड़ पर उन्होंने उत्तर प्रदेश प्रशासन को कटघरे में खड़ा कर दिया है और कहा है कि वहां की प्रशासन को ये देखना चाहिए था कि जब 80,000 की कैपेसिटी थी तो लाखों लोग कैसे आए।
बंद करो, बंद करो, अब बंद। अच्छा, एकदम सिर्फ आप लोग तो ऐसा झगड़ा कर देते हैं कि लगता है कि छोड़ो जा रहे हैं।
मांझी जी, ये जिस तरीके से बिहार में लगातार पुल गिर रहे हैं,
अस्थिर से आप लोग बोलिए, जवाब मिलेगा, जल्दीबाजी मत कीजिए।
बिहार में लगातार है वो पुल गिरते जा रहे हैं, 10 से 15 दिन के अंदर कई पुल गिर गए, क्या लगता है?
समाचार मिली है, हम लोग भी ये जानते हैं बरसात का समय है, काफ़ी अब नॉर्मल वर्षा हुई है, इसलिए पुल के गिरने का सिलसिला है। लेकिन उसके बावजूद भी पुल क्यों गिरा है, इसकी जांच के लिए यहाँ के मुख्यमंत्री बहुत संवेदनशील हैं। कल ही उन्होंने बैठक ली है और सख्त निर्देश दिया है कि अगर इसमें कहीं किसी प्रकार की गड़बड़ी हुई है उस पर आवश्यक कार्रवाई किया जाए और कड़ी कार्रवाई की जाए।
ये हाथरस में जिस तरीके से जो घटना घटी उसको लेकर क्या कहिएगा? 121 लोगों की जान चली गई।
देखिए, हिंदुस्तान आस्थाओं का देश है, यहाँ पर बहुत प्रकार के बाबाएँ हैं, न बुलाने पर भी बहुत लोग आ जाते हैं। ये प्रशासन को चाहिए था वहाँ पर कि जब संख्या मात्र 80,000 के थी, जुट गया 2.5 लाख, तो उसको मैनेज करना चाहिए था। या सेवादार लोग थे, जो प्रबंधक थे, उनको इसके एहसास अगर थी तो प्रशासन से मदद लेना चाहिए था। वो नहीं प्रशासन से मदद लिए, बावजूद उसके उत्तर प्रदेश की सरकार सख्त है और आवश्यक कार्रवाई कर रही है, गिरफ्तारियां चल रही है। बाबा का भी खोज के लिए इनाम घोषित किया गया है।